C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा आठ की हिंदी की पाठ्यपुस्तक Bharat ki Khoj का ध्वनि पाठ। साथियों, Bharat ki Khoj एक बहुचर्चित पुस्तक है। इस पुस्तक का लेखन किया था भारत के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित Jawaharlal Nehru ने। तो आइए अध्यायों में चलने से पहले सुनते हैं उनका संक्षिप्त परिचय। Jawaharlal Nehru अठारह सौ नवासी से 1964 तक। सच्चे अर्थों में नेहरू जी आधुनिक भारत के निर्माता हैं। महात्मा गांधी की अगुवाई में उन्होंने आज़ादी की लड़ाई में सक्रिय भाग लिया। सन 1947 में अंग्रेजों की गुलामी से देश आज़ाद हुआ और वे 1947 से 1964 तक प्रधानमंत्री रहे। भारत के अलावा उन्हें दुनिया भर में एक ऐसे धर्मनिरपेक्ष, मानववादी राजनीतिज्ञ के रूप में जाना जाता है, जिन्होंने विश्व शांति और समाजवादी आदर्शों के लिए जीवन भर आवाज बुलंद की। एक महान राजनेता के साथ-साथ उनकी प्रसिद्धि एक लेखक के रूप में भी सर्वविदित है। उनकी पुस्तकों विश्व इतिहास की झलकियां, आत्मकथा और Bharat ki Khoj को क्लासिक का दर्जा हासिल है। Bharat ki Khoj उनकी अंग्रेजी में लिखी पुस्तक डिस्कवरी ऑफ इंडिया का हिंदी अनुवाद है। इसे उन्होंने स्वतंत्रता आंदोलन के दौर में 1944 में अहमदनगर के किले में अपने पांच महीने के कारावास के दिनों में लिखा था। पुस्तक रूप में यह प्रकाशित हुई 1946 में। इस पुस्तक में नेहरू जी ने Sindhu Ghati Sabhyata से लेकर भारत की आज़ादी तक विकसित हुई भारत की बहुविध समृद्ध संस्कृति, धर्म और जटिल अतीत को वैज्ञानिक दृष्टि से विलक्षण भाषा शैली में बयान किया है। एल्बर्ट आइंस्टाइन के शब्दों में इस पुस्तक से एक महान देश के गौरवशाली अतीत और आध्यात्मिक परंपराओं की समझ हासिल होती है। छह सात दशक पहले लिखी गई यह पुस्तक आज भी उन सभी के लिए प्रासंगिक है जो इस महादेश के राजनीतिक, सामाजिक, सांस्कृतिक विकास को एक ऐतिहासिक क्रमबद्धता में जानना और समझना चाहते हैं। अभी आप सुन रहे थे कक्षा आठ की हिंदी की पाठ्यपुस्तक Bharat ki Khoj. वाचन स्वर अजीत होरो, निर्माण सहयोग सौम्या मलिक, ध्वन्यांकन विकास सांगवान, निर्माण वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T Nai Delhi, Bharat.